सर मैं आप से सवाल पूछना जाता हूँ कि आप लगातार कह रहे हैं कि डर का माहूल है नफरत फैल रही है डर का माहूल है आपकी सरकाश चतिसगड में है वहाँ पर सोनी सोरी जो की इंटरनेशनल हुमन राइट एक्टिविस्ट मानी जाती है उनके घर की बिजली काट दी रही है वो अंधेरे में रह रही है अभी कुछ दिन पहले वहाँ पर एक उन्नीस साल के आदिवासी लड़के का चतिसगड पुलिस एंकाउंटर करती है तो डर का माहूल भी आपको दिख रहा है और क्यूंकि इस यात्रा से आप कह रहे कि सीविल सोसाइटी पत्रकार वकी जो जो भी सेक्शन डरा हुआ है उसके आप दिल की उसकी मन की नफ उसको डर को आप कम करना जाते हैं तो सोनी सोरी जो की इंटरनेशनल एक्टिविस्ट हैं वो डर में अंधेरे में बैठी हुई हैं तो वहाँ आपकी सरकार है बाकि अगर आपकी सरकार सेंटर में आ गई तो फिर वही जो सतिसकरण मेरा क्या वही होगा नई सबसे पहली बात यह है जे जो आपने मेरे सामने सवाल रखा है यह आप नरेंदर मोधी जी के सामने रख सकते हैं क्या सबसे पहली बात यह है कहां रखे हैं आपने कवरिज एक व्यक्ति के सामने सवाल रखना और कवरिज करना में बहुत फरक होता है प्रधान मंत्री जी ने ऐसे कितने प्रेस कॉंफरेंस किये हैं जहां पे कोई भी पत्रकार उनसे ऐसा सवाल पूछे सबसे पहली बात यह है दूसरी बात यह है कि मैं कह रहा हूँ कि देश की जनता को बाट कर उनमें नफरत फैलाई जा रही है हिंदू मुस्लिम अलग-अलग जात के लोगों को लड़ाया जा रहा है क्या कॉंग्रेस पार्टी यह करती है कॉंग्रेस पार्टी ने कभी कहा है कि हत्या करनी चाहिए कॉंग्रेस पार्टी ने कभी कहा है कि एक धर्म को दूसरे धर्म से लड़ाया जाना चाहिए कभी ने कहा है हिस्ट्री में कभी ने कहा है तो दूसरी बात यह है तीसरी बात यह है कि जो वहाँ पे डर का महावल है उसके बारे में आपने हमें बताया है हम जाके उसको देखेंगे और अगर वहाँ पे हम उसको उसके बारे में बोल सकते हैं मैं बोलूँगा ठीक है और अगर वहाँ पे कुछ गलत हो रहा है तो मैं परस्नल जाके उसको देखके उसमें मेरी जो राय होगी मैं रखूंगा ठीक है मगर मेन बात ये है कि जो देश में आज नफरत फलाय जा रहा है फले जा रही है जो हिंसा की जा रही है वो चत्तिजगर सरकार as a policy नहीं कर रही है वहाँ पे issues है वहाँ पे land acquisition की issues है और वहाँ पे हाँ tension है मगर हमारी policy यातरा के बाद मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैं personally वहाँ जाओंगा और personally इस बात को समझने के कोशिश करूँगा अगर वहाँ पे कोई कमी है तो उसको मैं सुदारूँगा